नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. अगर कर्ज बढ़ जाए तब जीवन मुश्किल में आ जाती है। समझ में नहीं आता आखिर कैसे इन चीज़ों से बाहर निकलें। कभी-कभी तो कर्जे इतने परेशान करते हैं कि लगता है जैसे ज़िंदगी ही बेकार है। बहुत सारे दर्शक हैं, कहते हैं कर्ज से परेशान हैं, लाख प्रयोग कर लिए लेकिन फ़ायदे नहीं हुए, बहुत खर्च हो चुके हैं, कर्ज से मुक्ति भी नहीं मिल पा रही, पैसे भी खर्च हो रहे हैं। तो आखिर कर्जों से मुक्ति पाने के सरल उपाय क्या हैं जिसमें खर्च भी ना हो, एक दो रुपये का चीज़ है, बस इतना ही आपको छोटा सा प्रयोग करना है। लेकिन उसके पहले एक बात हमेशा याद रखिए, आगे से अभी तो आप फंस गए, इसके निकलने के रास्ते मिल जाएंगे, हम बता रहे हैं, लेकिन आगे से आप भूल कर भी शनिवार के दिन और मंगलवार के दिन कर्ज मत लीजिएगा, क्योंकि अगर इन दो दिनों में कर्ज लेंगे तो लंबे फंसेंगे, बहुत ही ज़्यादा मुश्किलें आएंगी कर्ज से मुक्ति पाने में। और काले रंग के पेन से कर्ज के पेपर पर भूल कर भी साइन मत कीजिएगा, वरना बहुत परेशानी आएगी। तो ये तो थी कि कर्ज से आप परेशान हैं, आप आगे चलकर ना परेशान हो उसके लिए भी उपाय है। खासकर बुधवार और शुक्रवार के दिन अगर आप कर्ज लेते हैं ना तो जल्दी चुकता हो जाते हैं। वैसे तो मंगलवार के दिन आप किसी को पैसे भी देते हैं तो जल्दी वापस नहीं आएंगे। गुरुवार के दिन धन का लेन देन नहीं ही करें तो अच्छा है, क्योंकि इस दिन देवगुरु बृहस्पतिवार का दिन है। चलिए तो आज हम बात कर लेते हैं वो छोटा सा प्रयोग क्या है, तीन रेखा आखिर खींचे कहाँ। देखिए आज जो हम उपाय बताएंगे वो बहुत सिंपल है, किसी भी पान वाले के दुकान में आपको वो चीज़ मिल जाएगी। वैसे तो पूजा सामग्री के दुकान में भी मिलती है, ये पूजा में प्रयोग होता है। आपको क्या चाहिए? कत्था। कत्था तो नाम सुना होगा ना, पान में डाला जाता है कत्था। तो आपको गीला वाला कत्था नहीं लेना है, सूखा हुआ कत्था का टुकड़ा एक ले आइए, सूखा टुकड़ा एक कत्था का ले आइए, ठीक है। अब इस टुकड़े से मंगलवार के दिन कहाँ पर आप अपने हनुमान जी के मंदिर में या आप अपने घर में भी पूजा स्थान पे कर सकते हैं, पूजा स्थान पे नहीं, थोड़ा सा हटके, जमीन पर तीन सीधी रेखा खींचिए, तीन सीधी रेखा, और हनुमान जी का नाम लीजिए, फिर अपने पैर से इन तीनों लकीरों को मिटा दें। तीन मंगलवार लगातार ये प्रयोग करें, आपको लाभ होना शुरू हो जाएगा, कर्ज से मुक्ति मिल जाएगी। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव, धन्यवाद। जानकारी कैसी लगी, आपको कितना फ़ायदा हुआ जरूर बताइएगा। धन्यवाद।